रेगुलेटर जल्द ही F&O segment से कई शेयर्स और इंडेसेस को हटा सकता है। दरअसल SEBI डेरिवेटिव मार्केट में रिटेल लॉसेस को लेकर चिंतित है और F&O segment से शेयर्स और इंडेसेस को हटाने के लिए भी तैयार है। साथ ही अब डेरिवेटिव सेगमेंट में व्यक्तिगत शेयरों के प्रवेश और निकासी के लिए भी सख्त रेगुलेशंस होंगे। SEBI F&O trading से जुड़े जोखिम का आकलन करने के लिए बनाए गए एक एक्सपर्ट पैनल द्वारा दिए गए सुझावों और प्रस्तावों पर गौर करेगा और फिर है इन्वेस्टर प्रोटेक्शन इन डेरिवेटिव्स और दूसरा है management of risk for efficient regulation. दरअसल अपने इस कदम से SEBI F&O segment से लगातार कम कारोबार वाले शेयरों को बाहर करना चाहता है। SEBI की चेयरपर्सन माधबी पुरी बुच ने कहा कि रेगुलेटर ने यह नोटिस किया है कि एक्सपायरी के दिन आखिरी घंटे में ट्रेड में अचानक बढ़ोतरी होती है। अब सवाल यह है कि क्या SEBI किसी भी डेरिवेटिव प्रोडक्ट को हटाने के लिए तैयार है? बुच का कहना है कि वो जो भी जरूरी होगा करेंगी। दरअसल बुच ने कहा कि बाजार रेगुलेटरी Zerodha के फाउंडर Nithin Kamat ने एक्स पर लिखा कि किसी भी रेगुलेटेड बिजनेस के लिए रेगुलेटरी रिस्क सबसे बड़ा होता है। हम ऑप्शन ट्रेडिंग के बढ़ते क्रेज के दौर के बीच में हैं। इंडेक्स ऑप्शन में वॉल्यूम 2018 में 4.6 लाख करोड़ से बढ़कर 2024 में 138 लाख करोड़ हो गया। और इससे भी महत्वपूर्ण बात यह है कि रिटेल का हिस्सा 2% से बढ़कर 41% हो गया। हम वॉल्यूम में इस उछाल के बड़े बेनिफिशियरी रहे हैं, लेकिन हमेशा से जानते थे कि रेगुलेशन के कारण इसका आकार काफी कम हो सकता है, जिससे रेवेन्यू को काफी नुकसान भी हो सकता है। और यही कारण है कि हमने अभी कोई भी आगे का अनुमान नहीं लगाया है। लेकिन हाँ, ब्रोकिंग बिजनेसेस के लिए आगे का समय कठिन होगा, क्योंकि लगभग सभी का व्यवसाय मॉडल यानी बिजनेस मॉडल ऑप्शंस की कमाई की ओर झुका हुआ है। और इस पूरी बात को समझाने का सबसे अच्छा तरीका है कल आंकड़े और लॉजिक इशारा करेंगे तो SEBI को किसी भी शेयर और इंडेक्स को F&O segment से बाहर।